यह गाईस वेलकम टू अभी टेकनो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं कुछ इंटरेस्टिंग फेक्ट्स वो भी हर एक प्लेनेट के बारे में जो ऑब्यूसली आपको पता नहीं होंगे और हाँ मैं हर एक प्लेनेट के फेक्ट्स बताने के बाद आप से ए तो सबसे पहला प्लैनेट है मरकरी यानि की बुद्ध प्लैनेट ये अगर 88 दिनों में सन का एक परिब्रिमन पुरा कर लेता यानि साल होता है या 88 दिनों के बराबर लेकिन इस ग्रह पर इंसान नहीं रह सकता है क्योंकि यहाँ दिन में तापमान लगबग 430nd degree Celsius होता है जो इंसान को जला कर पिगला देने के लिए काफी है वही रात की बात करें तो यहाँ का तापमान माईनस 170nd degree Celsius होता है जिससे इंसानों की हड्या आसानी से जम सकती है यान infinity sign को हम क्या केते हैं तो आप कहेंगे कि इससे infinity sign केते हैं लेकिन नहीं इसका दूसरा नाम भी है जैसे कि इस star sign को हम हो जाएगा अब यहां दिन हो या रात टेंपरेचर हमेशा अफ्रोक्सिमेटली 480 डिगरी सेलसियस होता है तो यहां तो हम अब्वियसली नहीं रह सकते हैं और यह सोर मंडल का सबसे गरम गरहा है मरकरी यानि बुद्ध गरह सन के सबसे पास होकर भी सबसे यादा गरम नहीं अब दूसरा फेक्ट खतम हो गया इसलिए अब मेरा दूसरा क्वेस्चन है कि यह नाक के नीचे दो लाइने होती है उन लाइनों को हम क्या कहते हैं अब तीसरा प्लेनेट है अर्थ इसका सबसे बड़ा और सबसे इंट्रेस्टिंग और सबसे अमेजिंग फेक्ट ही है यह और हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा माउंटेन यानी पहाड भी जिसका नाम है ओलेंपस मौंस भी इसी ग्रह पर है और जिसकी हाइट है 72,000 फीट उसे अब डिवाइड कर लेना 3.141 से मीटर में चेंज करने के लिए जो लगबग माउंट एवरेस का 3 गुणा है अब म अगर आप इस ग्रह पर लेंडिंग करना चाता है तो आपके लिए बेटनी हुझे आप कभी भी इस ग्रह पर लेंडिंग नहीं कर सकते क्योंकि यह एक गेस का गोला है और यहां कोई भी सर्फेस नहीं है इसलिए आप हमेशा हवा में ही रहेंगे और हवा में ही आपकी है हायस लेकिन इसी मवाई ने सेटन के 20 नई मून मिल गया है जिसे सेटन के पास फेले 62 मून से लेकिन 20 हम एगर जोड दे उसमें तो वह हो जाती है संक्या 82 मूनस की जैसे हो गई है इसलिए जीुपिटर सेवस्टीन और स्थर्फ चेसें एक साल और यह से सबसे ब्यूटिफुल प्लैनिट है अगर अगर आप सइस का बाघ टब बनाते हैं तो एक चुलिय प्लैनेट पानी में तेरेगा क्योंकि यह लेकिन आपको बार टब सेटन की साइज का बनाना पड़ेगा सेटन को सन का एक और्विट पूरा करने में लगबग 29.5 साल लगते हैं यह बहुत ज़ादा है यहाँ टेमपरेचर लगबग माइनस 200 डिगरी सेलसे से वापस से इंसानों के लिए बहुत खतरनाक इंसानों की हडिया जम जाएगी और उसकी देथ हो सकती है सबसे यादा मून्स भी इसके पास है 82 और इसका एक मौन है टाइटन थेनस वाला टाइटन नहीं यहाँ एटमोसफियर है और मिथेन के तालाब भी हैं इसलिए यहाँ माना जाता है कि कुछ लिविंग और्गिनिसम्स यानि बेक्टिरिया और वाइरस हो सकते हैं अब मेरा फिफ्थ क्वेसचन है की I और J के उपरी जो डोप है उसे क्या खा जाता है सबसे यह एक प्रित्वी तक की दूरी अब आप सोचàng आप जया है आपको अंदाजा भी नहीं है या दूरी कितनी ज़्यादा है मैं एक एक्जामपल लेता हूँ सन से लेकर सेटन तक की दूरी है लगबग उससे दुगना दूरी पर है यूरेनस यूरेनस को सन का एक औरबिट पूरा करने में 84 एर्स लगते हैं मतलब बहुत ज़्यादा दूरी पर है यूरेनस अमारे सोलर सिस्टम का सबसे ठंडा प्लेनेट है जिसका टेंपरेचर लगबग माइनस 216 डिग्री सेल्सियस है इसके पास 27 मोन है और यह पहला प्लेनेट है जो टेलिसकोप से डिसकवर हुआ है अब मेरा सिक्स्ट क्वेस्टन है कि आप हाथ और पेरों में कभी-कभी खाली चड़ जाती होगी है ना आपको पिंस और नेडल्स वाली फिलिंग आती होगी आपको लगता है कि बलड का सर्कुलेशन नहीं हो रहा है वाँ पे वो खाली चड़ गया है तो उसका एक साइंटिफिक्टम है उसको साइंस में कुछ बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं वह आपको कमेंट में बताना है अब हमारा आठवा प्लेनेट है नेप्चुन प्लेनेट यह प्लेनेट सन से लगबग 300 करोड माइल्स की दूरी पर है यहां पर विंट्स बहुत ज्यादा स्पीड से आते हैं अगर आप यहां पर सिर्फ खड़े हैं तो भी यह विंट्स आपको सुपर सोने की स्पीड दे सकती है लगबग 1500 माइल्स पर अवर की स्पीड से यह विंट्स ट्राविल कर सकती है सोचिए आप किस गती से चल रहे होंगे माँ पर अब मेरा सेवन्थ क्वेस्चन है कि इस डिवाइड के साइन को क्या कहते हैं इसका नाम क्या है अब हमारा नाइन्थ प्लेनेट है प्लूटो लेकिन रुकिये क्या यह सच में प्लेनेट है कुछ ताइम पहले इसे यह क्या क्या प्लेनेट की केटेगरे से निकाल दिया है कि यह बहुत छोटा है और अपनी ओर्बिट यह खुद नहीं बना सकता है यह यूरेनस और नेप्चून की ओर्बिट पर अर्थ का रिवल्यूशन करता है यह केपलर बेल्ट का पहला अबजेक्ट छा दो डिस्कवर किया गया पहले पहले यह प्लेनेट लगा था लेकिन बाद में इसे प्लेनेट के ग्रूप से निकाल दिया गया क्यों निकाला गया क्योंकि प्लूटो जैसे और भी केपलर बेल्ट के अबजेक्ट जैसे की इरिस से डेना और बहुत सारे अबजेक्ट मिले थे तो Pluto planet नहीं है इसलिए इसका कोई question भी नहीं बनता है तो अब मैंने जो भी question पुछा थे उनके answer देने का time आ गया है तो मैंने पहला question पुछा था किस infinity के sign को हम क्या कहते हैं तो इसका answer है Lemnyskate जी हां Lemnyskate मैंने आपसे तीसरा question पुछा था कि सूज की ये जो लेस में plastic का cover होता है उसे हम क्या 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 है मैंने आपसे पांचवा question पुछा था कि I और J के उपर जो small dot है उसे हम क्या कहते हैं साइद आपको इसका answer आ गया होगा कि ये easy है तो इसका answer है title जी हां title मैरा आपसे six question था कि आपके सरीर में हाथ या पेर में कभी-कभी खाली चड़ जाती है blood के circulation ना होने क्या जासे तो उसे scientific term में क्या कहा जाता है तो उसे कहा जाता है पेरेस्थेसिया जी हां पेरेस्थेसिया अब मेरा seventh and final question था कि इस division के sign को क्या कहते हैं जो साइद आपने कभी सुना ना हो लेकिन उसका answer है obelis जी हां obelis तो ये था आज का हमारा वीडियो मैंने try किये कि यहां फिर मैं अपना best दे सकूँ जितनी information में gather कर सकता था उतनी मैंने आपके साथ share की है तो आप भी एक काम कीजिए ये वीडियो को like कर दीजिए अगर आपको पसंद आया नहीं पसंद आया तो dislike कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए क्योंकि आप जितना share करेंगे उतना आपको यह याद रहेगा और हां thanks for watching